RPSC SCHOOL LECTURER का जो एग्ज़ाम का तीसरा लेवल है वो है Post Graduation level. और Post Graduation level में तीन मेजर, चार मेजर सेक्शन हैं। टेक्निक्स, टेक्निक्स में भी दो बातें कर रखी इन्होंने, माइक्रोस्कोपी और बेसिक टेक्निक्स, इथोलॉजी यानी कि एनिमल बिहेवियर और biogeography and wild life conservation जिसमें बायोडाइवर्सिटी और नेशनल पार्क्स और इन सब के बारे में बात की हुई है। आ, गेम चेंजर है होने को तो बड़ा कम वेटेज है इसके ऊपर, लेकिन जब हम बात करते हैं कंटेंट की तो कंटेंट पूरा पीजी लेवल का है और इसको भी हमने हिंदी में बनाने का प्रयास किया है। जहां हमें ज़रूरत हुई वहां हमने इसको ट्रांसलेट करके इसका बगल में हिंदी इंग्लिश भी लिख दिया है, क्योंकि कई बार क्या होता है लोगों को इंग्लिश हिंदी वाला समझ में नहीं आता, इसमें इंग्लिश वाला आता है। ज़्यादातर टॉपिक्स को इंग्लिश में रखा है, जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ हिंदी में परिवर्तित किया है। जैसे कि हम यहाँ पर बात करें इलेक्ट्रोफोरेसिस, इलेक्ट्रोफोरेसिस के बाद ये इसमें जितने भी तरह के इलेक्ट्रोफोरेसिस सबके बारे में बेसिक जानकारी जो कि हिंदी में संभव है, ठीक है। इलेक्ट्रोफोरेसिस के बाद सेंट्रीफ्यूगेशन जो कि आपके सिलेबस में है, यहाँ सिलेबस देख लीजिए। सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद आप यहाँ पर चले आए, सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद क्रोमेटोग्राफी, सभी प्रकार की क्रोमेटोग्राफी का पहले तो हमने यहाँ हिस्ट्री पर बात की इसकी, इसके बाद इसके जितने भी टाइप्स हो सकते हैं क्रोमेटोग्राफी के जो हमारे फ्रीक्वेंटली काम आते हैं वो सारे के सारे मैंने यहाँ लिखे हैं, ठीक है। एडवांटेजेस, डिसएडवांटेज, कौन सी चीज़ क्या काम आती है, कितनी काम आती है। न्यूमेरिकल्स नहीं डालना है, कृपा करके इसको कंफ्यूज ना करें कि C S I R NET level है ना, C S I R NET level में तो न्यूमेरिकल्स होते हैं और डेटा होता है बहुत अच्छा वाला, वो वैसा कुछ भी नहीं डाला है। हर चीज़ को बहुत छोटा किया गया है जानबूझ के। इसके बाद आता है आपका स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री। जैसे सिलेबस में अगर हम यहाँ जाएंगे तो electrophoresis, centrifugation, chromatography, colorimetry, spectrophotometry and ELISA. तो थोड़ा सा आगे पीछे कर लिया। स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री के बाद आपके जो इसके एप्लीकेशंस हैं, कलरीमेट्री, कलरीमेट्री के एप्लीकेशंस, इसके बाद आपका एलाइजा का प्रोसीजर पूरा का पूरा, और इसके ठीक बाद यहाँ पर शुरू हो जाती है माइक्रोस्कोपी, प्रॉपर माइक्रोस्कोपी। माइक्रोस्कोपी के बाद आप ये पूरे डिटेल में ये थोड़ा सा इस जगह पर ध्यान देना है कि माइक्रोस्कोपी में असल में पूरी लाइट माइक्रोस्कोपी है, principle of light phase contrast and electron microscopy. तो असल में प्रिंसिपल ऑफ लाइट माइक्रोस्कोपी में सभी छह प्रकार की जो आपकी bright field, dark field, phase contrast, interference, confocal, fluorescence, ये चार पांच छह तरह के आपको एटलीस्ट क्या होता है, कैसे होता है, एक एक लाइन आप इनको, आपको इनको जरूर याद होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में आपके टैम और सेम दोनों के दोनों आ रहे हैं, जिन पर हमने यहाँ पर डिटेल में बात की है। टैम और सेम का हिंदी में अनुवाद किया है संपूर्ण रूप से। और ये सभी प्रकार की माइक्रोस्कोपी, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में किस किस प्रकार के लेंस इस्तेमाल होते हैं और स्टेनिंग कैसे होती है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है। और लाइट माइक्रोस्कोपी, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के कंपैरिजन। इसके बाद आप नीचे की तरफ आ जाइए, यहाँ पर आप एनिमल बिहेवियर के टॉपिक्स को आप देखेंगे, एनिमल बिहेवियर, ठीक है।
एनिमल बिहेवियर जो कि आपके अगेन यहाँ पर सिलेबस में इथोलॉजी के नाम से है, types of behaviour, feeding, learning, instinct, motivated social and reproductive behaviour, और ये सभी बातें यहाँ पर डिटेल में दी हुई है। कुछ जगहों पर इस तरह के डायग्राम्स बड़े अच्छे से दिए हुए हैं। फीडिंग बिहेवियर या आपका रिप्रोडक्टिव बिहेवियर, सोशल बिहेवियर, इसमें जितने ज़्यादा संभावनाएँ हो सकती थी वो सारी की सारी हमने ली हैं, जो संभवतया जैसे पॉलीगेमी किस किस के अंदर होती है, हरम किसमें बनता है, सोशल ग्रुप्स के एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं, और लास्ट जो है वो है आपका आ, आपका बायोडाइवर्सिटी। शुरुआत इसमें यहाँ से कुछ एंडेंजर्ड थ्रेटन्ड प्लांट स्पीसीज इससे की है। ओवरऑल रबी की फसल, एंडेमिज्म एक शब्द है आपके इसमें। एंडेमिज्म में हमने सभी कुछ चीज़ें जोड़ने का प्रयास किया है कि क्या-क्या चीज़ें विशेष रूप से Rajasthan में पाई जाती है, क्या-क्या चीज़ें नहीं पाई जाती, ठीक है। Rajasthan के मुख्य रूप से कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं, सेंचुरीज हैं, इन सब की डिटेल्स यहाँ पर दी हुई हैं। कौन-कौन से चीज़ें कब बनाई गई थी, वो जैव जैव विविधता के रूप में यहाँ पर सारा का सारा दिया हुआ है। और लास्ट में जीके टाइप की कुछ चीज़ें हमने इसमें ऐड की है। तो ये आपका ओवरऑल डिस्क्रिप्शन है हमारे इस स्टडी मटेरियल का जो कि Post Graduation level का है। जैसा कि आपको पता है कि ये नीचे आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ट्वेल्थ लेवल और ग्रेजुएशन लेवल का भी डिस्क्रिप्शन है, उसको भी आप एक बार देखें और हमसे व्हाट्सएप पर संपर्क करें कि।